हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे इस डिज़ाइन के बारे में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। ये फ्रेंड्स जो हमारा डिज़ाइन है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसका जो फ्रंट है हमारे पास ये ये हमारे पास इसका फ्रंट 36 फीट का है और यदि हम इसकी गहराई की बात करें तो हमारे पास ये 43 फीट की हमारी गहराई है। मीन्स कि 36 फीट बाई 43 फीट का ये फ्रेंड्स हमारा मॉडल है। मीन्स कि 36 फीट बाई 43 फीट में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। इसके चारों ही साइड में अपनी ही प्रॉपर्टी है, तो चारों ही साइड में हमने विंडो का इसमें प्रोविज़न रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपना 36 फुट बाई 43 फुट का टू फ्लोर का ये फ्रेंड्स हमारा डिज़ाइन है, जो कि एक बहुत ही अच्छा मॉडल है, बहुत ही अच्छा हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। तो हम आपको फ्रेंड्स इसके ग्राउंड फ्लोर का और फर्स्ट फ्लोर का दोनों ही फ्लोर का हम आपको थ्री डी प्लान के बारे में बताएंगे। ये हमारे पास इसके ग्राउंड फ्लोर का थ्री डी प्लान होगा और ये हमारे पास इसके फर्स्ट फ्लोर का थ्री डी प्लान होगा और ये रहेगा हमारे पास इसका एलिवेशन डिज़ाइन, ये हमारे पास इसका एलिवेशन रहेगा। ये आप देखेंगे हमारे पास इसका एलिवेशन है। इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की फ्रेंड्स जो एंट्री दी हुई है वो हमने यहाँ पर रखा हुआ है अपना पोर्ट को। मीन्स कि यहाँ पे हमारे पास ये अपनी कार की पार्किंग भी रहेगी, या फिर आपको ग्राउंड फ्लोर पे एज ए अपना सिटिंग एरिया पर्पस से यूज करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा मीन्स कि यहाँ पे हमारा पार्किंग और सिटिंग एरिया दोनों हमारे यहाँ पर रहेंगे। घर के अंदर जाने के लिए जो हमारा मेन एंट्रेंस डोर रहेगा वो हमारे पास यहाँ से रहेगा। ये आपको जो डोर दिखाई दे रहा है, इस डोर से हम अपने घर के अंदर जाएंगे। ये हमारे घर का मेन एंट्रेंस डोर है और ये आपको जो डोर दिखाई दे रहा है ये हमारे घर का अपने गेस्ट रूम का डोर रहेगा, मीन्स कि अदर डोर रहेगा। तो हमारे घर का जो एंट्रेंस डोर रहेगा वो फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पर रहेगा। इसका जो फर्स्ट फ्लोर होगा, फर्स्ट फ्लोर पे हमने यहाँ पर बरामदा डिजाइन किया हुआ है। ये हमारे पास अपना बरामदे का हमारा डिजाइन रहेगा, ये हमारा बरामदा होगा और इसको हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे पूरा ही सिटिंग पर्पज से इसको यूज कर सकते हैं। ये हमारे पास अपना सिटिंग एरिया रहेगा। ये जो रूम होगा, इस रूम के फ्रंट में हमने यहाँ पर थ्री फीट वाइड की बालकनी का यूज किया हुआ है और आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पर टेरेस पर हमने यहाँ पर ये ममटी का डिजाइन दिया हुआ है। ये हमारे पास अपनी ममटी रहेगी। बैक साइड में हमारा पूरा ही ओपन है और बड़े साइज की विंडो का हमने यूज किया हुआ है। इसी टाइप से हमारे पास इसके लेफ्ट साइड में भी हमने बड़े साइज की विंडोज़ का यूज किया हुआ है। तो ये हमारे पास इसका एलिवेशन डिज़ाइन है जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर के थ्री डी प्लान की तरफ। ये हमारे पास इसके ग्राउंड फ्लोर थ्री प्लान है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर का जो एंट्रेंस डोर है वो फ्रेंड्स हमारा यहाँ से है। इस डोर से घर के अंदर एंटर करेंगे तो इस डोर से जैसे ही इसमें एंटर करेंगे तो आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक बड़े साइज का हमें यहाँ पर डाइनिंग हॉल मिलेगा। ये हमारे पास यहाँ पर एक बड़े साइज का हमें डाइनिंग हॉल मिलेगा। डाइनिंग हॉल हमारे पास एक एट सीटर होगा। यहाँ पर हमारे पास जो डाइनिंग टेबल है वो हमारे पास एट सीटर हमारा डाइनिंग टेबल है।
यहाँ पर फ्रेंड्स आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर एक टॉयलेट का डिजाइन किया हुआ है। यहाँ पर हमारे पास एक टॉयलेट का डिजाइन रहेगा। ये हमारे पास अपना कॉमन बेसिन एरिया रहेगा। यहाँ पर हमारे पास बाथरूम का डिजाइन रहेगा और इसमें हमारा जो एंट्रेंस दिया हुआ है वो हमने यहाँ पर ये आर्क ओपनिंग से हमने इसमें एंट्रेंस दिया हुआ है। तो हमारे पास यहाँ पर ये सेपरेट टॉयलेट का डिजाइन, सेपरेट बाथरूम का डिजाइन और हमारे पास यहाँ पर ये अपना कॉमन बेसिन का डिजाइन हमारा रहेगा। और इस इधर साइड में आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर स्टेयरकेस को अप कराया हुआ है। यहाँ से जाएंगे हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे। ये हमारे पास अपना स्टेयरकेस का हमारा डिजाइन है। स्टेयरकेस के जस्ट नीचे से हमने यहाँ पर एक डोर दिया हुआ है। ये हमारे पास डोर होगा जिससे हम अपने लेफ्ट साइड में हम जा सकते हैं। ये हमारे पास अपने लेफ्ट साइड का डोर रहेगा। ये आप देखेंगे हमारे पास लेफ्ट साइड में कुछ हमने स्टेप से स्टेप्स का प्रोविजन रखा हुआ है। तो हमारे पास यहाँ पर थ्री स्टेप्स रहेंगे और थ्री स्टेप को अप करके हम अपने इमरजेंसी डोर का भी यूज कर सकते हैं। फ्रंट में फ्रेंड्स हमें यहाँ पर एक बड़े साइज का हमें ड्राइंग रूम मिलेगा। ये हमारे पास अपना ड्राइंग रूम होगा या फिर आप इसे बोल सकते हैं कि गेस्ट रूम का हमारा डिजाइन रहेगा। गेस्ट रूम के अंदर भी आप देखेंगे कि हमें बड़े साइज की दो विंडो मिलेंगी, तो दोनों विंडो से हमारे इस रूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये हमारे पास अपना गेस्ट रूम का हमारा डिजाइन है। ये हमारे पास अपना गेस्ट रूम होगा। गेस्ट रूम के लिए हमने अटैच किया हुआ है टॉयलेट के साथ में। ये हमारे पास अपना एक अटैच टॉयलेट है और ये जो हमारा टॉयलेट है इस टॉयलेट में हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर हमने कंबाइंड रखा हुआ है। ये हमारे पास अपना टॉयलेट का हमारा डिजाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना बैक साइड के दो बेडरूम। ये हमारे पास अपने बैक साइड में दो बेडरूम होंगे। ये जो हमारा बेडरूम है इस बेडरूम में भी हमें दो विंडो मिलेंगी। तो दोनों विंडोज से फ्रेंड्स इस बेडरूम का भी बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। और ये जो हमारा बेडरूम होगा ये भी हमारे पास एक बड़े साइज का ये हमारा बेडरूम है। तो ये हमारे पास अपना बेडरूम का डिजाइन रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिलेगा अपना सेकंड बेडरूम। ये हमारे पास अपना सेकंड बेडरूम है और ये जो हमारा बेडरूम है इस बेडरूम में भी आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर एक बड़े साइज का विंडो मिलेगा। तो ये हमारे पास अपना सेकंड बेडरूम का हमारा डिजाइन रहेगा। इस कॉर्नर में फ्रेंड्स हमें मिलेगा एक बड़े साइज का किचन का डिजाइन। ये हमारे पास अपना किचन होगा। किचन के अंदर भी हमें दो विंडो मिलेंगी, तो दोनों विंडो से हमारा किचन का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये हमारे पास अपना एक मॉड्यूलर किचन रहेगा। सी शेप में किचन का प्लेटफॉर्म होगा। किचन के लिए फ्रेंड्स हमने अटैच किया हुआ है स्टोर रूम के साथ में। ये हमारे पास अपना एक छोटा सा हमारा स्टोर रूम का ये हमारा डिजाइन रहेगा। तो ये हमारे पास फ्रेंड्स बेसिकली हमारा थ्री डी प्लान है जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ग्राउंड फ्लोर में हमारे पास इसमें तीन रूम है, जिसमें से दो बेडरूम हैं, एक ड्राइंग रूम है बड़े साइज का। ये हमारे पास डाइनिंग हॉल है। हमारे पास टॉयलेट और बाथरूम सेपरेट रहेंगे जो हमारे कॉमन हैं। गेस्ट रूम के साथ हमारा अटैच टॉयलेट है और बड़े ही साइज का हमारे पास यहाँ पे पार्किंग और बरामदे का एरिया है। और ये हमारे पास अपना फ्रंट में हमारे पास एक बेसिकली छोटा सा हमारा बरामदा रहेगा। तो ये हमारे पास अपना थ्री डी में प्लान है जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की तरफ।
ये फ्रेंड्स हमारे पास इसके फर्स्ट फ्लोर का थ्री डी प्लान है। तो फर्स्ट फ्लोर का जो फ्रेंड्स हमारा थ्री डी में प्लान है जो आप देख रहे हैं वो हमारे पास प्लान एज इट इज़ रहेगा। जो प्लान हमारे पास इसके ग्राउंड फ्लोर में था वही प्लान हमने एज इट इज़ रखा हुआ है। फर्स्ट फ्लोर में भी हमें तीन रूम मिलेंगे। तीनों रूम को आप एज ए अपना तीनों बेडरूम यूज करना चाहें तो बेडरूम यूज कर सकते हैं, या फिर आप इस वाले रूम को एज ए अपना कोई अदर रूम बनाना चाहें, जैसे कि आप अपना स्टडी रूम या फिर कोई अपना एंटरटेनमेंट रूम या फिर अपना गेस्ट बेडरूम बनाना चाहें तो वो भी आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो टोटल हमारे पास इसमें ये सिक्स रूम रहेंगे, जिसमें से हमारे पास अभी हमने जो डिज़ाइन दिया हुआ है वो चार बेडरूम का डिज़ाइन दिया हुआ है। तो आप इसमें पाँच बेडरूम भी आप इसमें कर सकते हैं। फाइव बी एच के का आप इस मॉडल को रख सकते हैं। इसमें आप देखेंगे हमने यहाँ पर भी हमने कॉमन टॉयलेट और कॉमन बाथरूम का भी प्रोविजन रखा हुआ है, और यहाँ पर हमने किचन के ऊपर हमने यहाँ पर किचन का भी डिजाइन किया हुआ है। तो यहाँ पर हमारे पास है एज ए आप अपना किचन को यूज कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे पेंट्री भी आप इसमें रख सकते हैं, पेंट्री डिजाइन भी आप इसमें करा सकते हैं। तो ये हमारे पास अपने फर्स्ट फ्लोर का ये हमारे पास अपना थ्री डी प्लान है जो कि हमारे पास सेम एज इट इज़ रहेगा जो हमारे पास इसके ग्राउंड फ्लोर में था। तो ये हमारे पास इसका फर्स्ट फ्लोर का थ्री डी प्लान है, और ये फ्रेंड्स हमारे पास इसका एलिवेशन डिजाइन है जो कि एक बहुत ही अच्छा एलिवेशन है, बहुत ही लो कॉस्ट का डिज़ाइन है। आप देखेंगे कि कोई भी हमने कॉस्टली मटेरियल का इसमें हमने यूज नहीं किया हुआ है, काफ़ी लो बजट का काफ़ी अच्छा मॉडल है। हमारा जब बजट बढ़ता है मीन्स कि जब हमारा अपना मटेरियल का जो हमारी क्वालिटी बढ़ती है, जैसे कि टाइल वर्क हो गया हमारा, स्टोन का वर्क हो गया, या फिर हमारा एच पी एल सीट का वर्क हो गया, या फिर अदर टाइल्स का डिजाइनिंग हो गया, तो वहाँ पे हमारा कॉस्ट थोड़ा बहुत हमारा ऊपर हो जाता है, एक्स्ट्रा हो जाता है। अभी आप देखेंगे कि इसमें हमारा पूरा ही पेंट फिनिश में इसको तैयार किया हुआ है। हमारा जो पैरापेट का डिज़ाइन है उसमें भी हमने एम एस की रेलिंग का ही इसमें हमने यूज किया हुआ है। तो हमारा एक लो कॉस्ट का बहुत ही अच्छा मॉडल है। आप इसको कहीं भी बनाते हैं, विलेज में, सिटी में, गांव में, कहीं भी आप बनाते हैं, टाउन वगैरह में, सभी जगह के लिए एक सूटेबल कॉस्ट में ये तैयार हो जाएगा। तो यही फ्रेंड्स हमारा आज का डिज़ाइन है। तो ये जो हमारा डिज़ाइन है, डिज़ाइन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।